गुड इवनिंग बच्चों। लास्ट टाइम पे हमने 7.2 का क्वेश्चन नंबर एट किया था। आज हम क्वेश्चन नंबर नाइन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर in adjoint figure A B C D is a parallelogram. If angle B A D A B equal to eighty five and angle D B C equal to sixty degree, then calculate the two angles, angle C D B and angle A B D. मतलब ये पैरेललोग्राम हमें दिया हुआ है, तो यहाँ का एंगल ए 85 डिग्री का है और ये एंगल बी जो डायगोनल के साथ बन रहा है जिसका नाम है डी बी सी, है ना, तो ये 60 डिग्री का है। हमें कौन सा एंगल निकालना है? एक निकालना है सी डी बी, मतलब एक तो ये वाला एंगल निकालना है, ये वाला, ठीक है, ये वाला एंगल निकालना है, और दूसरा A B D, A B D मतलब एक तो ये एंगल निकालना है, एक ये निकालना है और एक ये निकालना है। तो सॉल्व करते हैं हम इस क्वेश्चन को। तो इस पैरेललोग्राम में सबसे पहले A B C D parallelogram के बाद गिवन लिखेंगे, तो D A B equal to eighty five और D B C equal to sixty, ये हमने क्वेश्चन से गिवन लिख दिया। अब हम फर्स्ट वाला निकाल रहे हैं, सी डी बी एंगल, मतलब सी डी बी एंगल, यहाँ का एंगल निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये एंगल निकालने के लिए हम एक बात जानते हैं कि पैरेललोग्राम के अंदर अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, मतलब ये अगर 85 है तो एंगल सी भी कितना हुआ, 85 हो गया ना। तो हमें जो एंगल निकालना है वो कब निकलेगा, जब हम इस ट्राइंगल को मानेंगे कि बी सी डी ट्राइंगल है और उस बी सी में एंगल सम प्रॉपर्टी, ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है। तो पहले दो एंगल पता होंगे तभी तो तीसरा वाला निकलेगा जो हमें निकालना है। तो ये निकालने के लिए हमें पता है पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो हमने ये लाइन लिखी कि in parallelogram opposite angle are equal, so D A B equal to D C B, मतलब D A B equal to D C B, मतलब ये सी एंगल इक्वल है, तो दो एंगल हो गए। अब हमने इन ट्राइंगल ले लिया बी सी डी, ऊपर वाले ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, तो एंगल सम प्रॉपर्टी हम जानते हैं, angle B plus angle C plus angle D equal to one eighty होता है। एंगल बी मतलब सिक्सटी डिग्री हमें गिवन है, एंगल सी हमने निकाला अपोजिट एंगल से एटी फाइव, और एंगल डी हम निकाल रहे हैं तो वन हंड्रेड, तो ये सिक्सटी और eighty five one hundred forty five हो जाएगा। इसके बाद ये वन हंड्रेड फोर्टी फाइव जो है ये इधर आएगा, साइड चेंज करेगा तो प्लस का इधर आके माइनस बना, तो एंगल डी इक्वल टू क्या है थर्टी फाइव। और एंगल डी को हम क्या लिख सकते हैं, तो एंगल डी कहाँ है, ये रहा, इस ट्राइंगल का ये रहा, तो इसका नाम क्या लिख सकते हैं, सी बी सी डी बी लिख सकते हैं, तो सी डी बी लिख सकते हैं। एंगल डी को हम क्या लिख सकते हैं, सी डी बी, और ये हमारा थर्टी फाइव आया, तो ये हमारा आंसर कंप्लीट। तो फर्स्ट पार्ट हो गया हमारा। इसका बाद नेक्स्ट हमें निकालना है A B D. A B D angle निकालना है तो ए बी डी है कहाँ, तो आप देखोगे कि ए बी डी मतलब ये वाला जो एंगल है ये निकालना है। तो ये वाला एंगल हमारा क्या आया, 35 डिग्री का। तो हम जानते हैं कि पैरेललोग्राम में अपोजिट जो साइड होती है वो पैरेलल होती है। तो एक हमने पढ़ा था पैरेलल, पैरेलल लाइन में जब कोई ट्रांसवर्सल आती है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जो होते हैं वो इक्वल होते हैं पैरेलल लाइन के ट्रांसवर्सल के द्वारा, है ना। ये तो आपने पढ़ रखा हो सेवन में अल्टरनेट इंटीरियर। तो ये ए बी और डी सी क्या है, पैरेलल है, और ये बी डी डायगोनल क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो ये 35 और ये वाला एंगल जो हमें निकालना है ये अल्टरनेट एंगल हो जाएगा, है ना, पैरेलल लाइन के कॉन्सेप्ट से। तो वो कॉन्सेप्ट जो सेवन में था वो भी हमें याद रखना है। तो पैरेलल लाइन का कॉन्सेप्ट लगा यहाँ पे, तो हम यहाँ पे angle C B D equal हो जाएगा ए बी डी के, ठीक है। दोनों कितने हो गए, 35 के हो जाएंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से। तो हमारा सेकंड वाला एंगल भी आ चुका है, angle A B D equal to 35। तो हमारे दोनों पार्ट सॉल्व हो गए, तो ये एक्सरसाइज ओवर हो गई। आगे बढ़ते हैं, एक्सरसाइज असाइनमेंट 7.3, इसमें फर्स्ट एमसीक्यू है। तो एमसीक्यू में हम सारे नहीं करेंगे, केवल फर्स्ट और सेकंड करेंगे, है ना। तो ये प्रॉपर्टी की बेस पे है। तो आप बच्चों, आप लोगों को सारे क्वाड्रिलेटरल की डेफिनेशन मैंने लिखा दी थी जब चैप्टर स्टार्ट हुआ था, तब उनकी प्रॉपर्टी भी लिखा दी थी। तो आपको डेफिनेशन और प्रॉपर्टी सभी की याद होनी चाहिए, तभी आप ये एक्सरसाइज कर पाओगे, ठीक है। तो first MCQ, which of the following is not correct for rhombus. Rhombus के लिए क्या सही नहीं है? तो रोम्बस की प्रॉपर्टी याद होगी तभी तो। Diagonal bisect each other, diagonal एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं तो ये तो सही है, रोम्बस में होता है। Second, all angles are 90, तो सारे एंगल 90 के होते हैं तो ये गलत है। रोम्बस में सारे एंगल 90 के नहीं होंगे। अगर रोम्बस में सारे एंगल 90 के हो गए तो वो रोम्बस क्या बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा, क्योंकि रोम्बस में ऑल साइड इक्वल होती है ये तो हमें पता है। अगर सारे एंगल भी 90 के हो गए तो वो रोम्बस स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं होती, तो बी ऑप्शन is correct, ये नहीं होगा। फिर भी सी देखते हैं, परपें-, diagonal perpendicular to each other. Perpendicular मतलब डायगोनल एक दूसरे को 90 पर कट करते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, तो ये बात सही है, अभी हमने क्वेश्चन में देखा भी था, तो परपेंडिकुलर होते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम रोम्बस की प्रॉपर्टी जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है ऑल साइड आर इक्वल, तो ऑल साइड तो इक्वल होती है रोम्बस में, तो ये भी ए भी सही है, सी भी सही है और डी भी सही है, केवल बी वाला रॉन्ग था, तो incorrect, option B is correct हमारे इसलिए। अब second, one of the angle formed by the diagonal and adjacent side of rhombus is 20, all four angles of the rhombus are. तो हम यहाँ पे जानते हैं कि One angle of formed by the diagonal and adjacent adjacent side और डायगोनल के द्वारा जो एंगल बना है वो हमें दे रखा है ट्वेंटी, तो हमें सारे एंगल निकालने हैं। तो देखो ये रोम्बस का डायग्राम बनाया है, डायगोनल हमने कौन सा बनाया है, ए सी। तो इस ए सी और इस एडजेसेंट, मतलब कि ए सी के साथ एडजेसेंट ए बी है, है ना, तो ए बी वाला जो है ये एंगल अगर ट्वेंटी का है तो ये जो एंगल है ये क्या होगा, इक्वल होगा एडजेसेंट इसके साथ वाला एंगल के, मतलब इसके साथ वाला इधर वाला, तो दोनों ही एंगल इक्वल हो गए। मतलब ये ट्वेंटी है तो ये पूरा क्या होगा ट्वेंटी, तो ये पूरा कितने का हुआ ए एंगल ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर्टी, तो एंगल ए फोर्टी डिग्री का होगा, ठीक है। और एंगल सी भी कितने का होगा फोर्टी डिग्री, क्योंकि अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं रोम्बस में भी। तो हमें फोर्टी डिग्री ऑप्शन ए में नज़र आ रहा है, तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन नहीं कर रहे हैं। इसके बाद सेकंड, सेकंड क्वेश्चन है for each of the following statement state whether the statement is true और फॉल्स। कौन से ट्रू है कौन से फॉल्स है, तो ये हमारे बेसिक पर रिलेटेड है, मतलब आपको प्रॉपर्टी याद होगी तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो फर्स्ट है every square is a rectangle. सारे स्क्वायर रेक्टेंगल होते हैं तो स्क्वायर में क्या होता है, अपोजिट साइड इक्वल भी होती है, हालांकि ऑल साइड इक्वल होती है स्क्वायर में, तो अपोजिट साइड तो इक्वल होएगी ही ना, सारे एंगल भी नाइन्टी होते हैं। तो रेक्टेंगल की जो भी प्रॉपर्टी है वो स्क्वायर के अंदर लग सकती है, है ना। तो सारे स्क्वायर को हम रेक्टेंगल कह सकते हैं, तो ये ट्रू है। Second, every parallelogram is a rhombus. सारे पैरेललोग्राम रोम्बस है तो ऐसा नहीं है, पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड इक्वल होती है ना, और सारे पैरेललोग्राम रोम्बस, रोम्बस में क्या होता है ऑल साइड इक्वल होती है ना, तो पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड इक्वल होती है, ऑल साइड इक्वल होना कंपलसरी नहीं है। तो सारे पैरेललोग्राम रोम्बस हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन रोम्बस पैरेललोग्राम हो सकते हैं, क्योंकि रोम्बस में जो भी पैरेललोग्राम की जो भी प्रॉपर्टी है वो रोम्बस में फॉलो होती है, लेकिन रोम्बस की प्रॉपर्टी पैरेललोग्राम में फॉलो नहीं होती, तो इसलिए all the parallelogram is rhombus, सारे पैरेललोग्राम रोम्बस है, फॉल्स हो गया। Every rectangle is a parallelogram, ये ट्रू है, क्योंकि रेक्टेंगल जो है वो किससे बना है, पैरेललोग्राम से ही बना है ना, तो सारे जो रेक्टेंगल है वो पैरेललोग्राम से बने हैं, मतलब कि रेक्टेंगल को पैरेललोग्राम हम कह सकते हैं, तो ये ट्रू हो गया। Every rectangle is a square, every rectangle का मतलब होगा रेक्टेंगल में अपोजिट साइड इक्वल होती है, लेकिन ऑल साइड इक्वल नहीं होती, लेकिन स्क्वायर में ऑल साइड इक्वल होती है। तो सारे रेक्टेंगल स्क्वायर हो सकते हैं क्या? नहीं ना, क्योंकि ऑल साइड इक्वल नहीं है, तो फॉल्स। फिफ्थ है every square is a rhombus.
स्क्वायर में ऑल साइड इक्वल होती है, सारे एंगल 90 के होते हैं, डायगोनल इक्वल होते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट होते हैं, तो सारी प्रॉपर्टी स्क्वायर में रोम्बस की लगती है, है ना। तो every square is a rhombus, सारे स्क्वायर जो है वो रोम्बस हो सकते हैं, तो हो सकते हैं क्योंकि रोम्बस में जो भी प्रॉपर्टी वो स्क्वायर में तो लगेगी लगेगी, है ना, तो ट्रू है। इसके बाद अगला है every rhombus is a square, every rhombus is a square नहीं हो सकता क्योंकि रोम्बस में ऑल एंगल 90 के नहीं होते हैं, तो इस तो इसलिए फॉल्स हो गया, तो 6 वाला फॉल्स है। उसके बाद 7, every square is a parallelogram, सारे स्क्वायर पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम से ही क्या बनता है, स्क्वायर बनता है ना, तो स्क्वायर ही पैरेललोग्राम से बनते हैं, तो सारे स्क्वायर तो पैरेललोग्राम तो होंगे ही ना, तो ये ट्रू है। इसके बाद eighth, every rhombus is parallelogram, तो रोम्बस किससे बनता है, पैरेललोग्राम से ही तो बनता है, बस पैरेललोग्राम में अगर ऑल साइड इक्वल हो जाए तो वो रोम्बस बन जाएगा, तो रोम्बस जो होगा वो पैरेललोग्राम होता है, तो ये भी ट्रू है। इसके बाद ninth, every parallelogram is a rectangle, सारे पैरेललोग्राम रेक्टेंगल है, ये फॉल्स है क्योंकि रेक्टेंगल में सारे एंगल 90 के होते हैं, लेकिन पैरेललोग्राम में सारे एंगल 90 का हो ये कंपलसरी नहीं है, तो ये फॉल्स है। इसके बाद every parallelogram is a trapezium, तो ये ट्रू है क्योंकि ट्रेपेजियम में क्या होता है, वन साइड वन पेयर जो होगा वो अपोजिट साइड का पैरेलल होगा, मतलब एक अपोजिट साइड का जो वन पेयर होगा, मतलब आमने सामने की जो साइड है वो पैरेलल होगी, एक, एक पेयर मतलब दो साइड पैरेलल होगी, है ना। लेकिन पैरेललोग्राम में तो दोनों चारों साइड एक दूसरे के पैरेलल, मतलब अपोजिट साइड पैरेलल होती है ना, तो इसमें दो पेयर पैरेलल होते हैं, इसमें वन पेयर होता है, तो अपोजिट पैरेललोग्राम में तो ज़्यादा पेयर पैरेलल है ना, पैरेललोग्राम को ट्रेपेजियम तो कह ही सकते हैं, ठीक है। Every parallelogram is a square, सारे पैरेललोग्राम स्क्वायर नहीं हो सकते क्योंकि स्क्वायर होने के लिए सारे एंगल 90 का चाहिए, तो सारे पैरेललोग्राम में एंगल 90 का थोड़ी आता है और ऑल साइड भी इक्वल नहीं होती, तो ये फॉल्स है। इसके बाद 12, every square is a trapezium, तो ये ट्रू है। स्क्वायर में भी पैरेलल साइड होती है, अपोजिट साइड जो होती है वो पैरेलल होती है। ट्रेपेजियम में तो एक पेयर होता है, one pair is opposite side are pair, तो ये ट्रू है, ठीक है, क्योंकि इसमें तो ज़्यादा होते हैं, एक से भी ज़्यादा पेयर अपोजिट हो रहे हैं। नेक्स्ट है एवरी ट्रेपेजियम is square, तो एवरी ट्रेपेजियम स्क्वायर नहीं हो सकता क्योंकि ट्रेपेजियम में ऑल एंगल is 90 degree के नहीं होते हैं, ऑल साइड इक्वल नहीं होती है, तो एवरी ट्रेपेजियम नहीं हो सकता, तो फॉल्स है। इसके बाद एवरी ट्रेपेजियम is parallelogram, ये भी फॉल्स है क्योंकि ट्रेपेजियम में वन पेयर होता है पैरेलल और पैरेललोग्राम में दो पेयर होते हैं, तो पैरेललोग्राम तो बना नहीं सकते हम ट्रेपेजियम को, तो इसलिए ये फॉल्स है। तो ये हमारी प्रॉपर्टी की बेस पे था, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन हमारा है which of the following statement true and false of the rectangle and square. Square और रेक्टेंगल के बीच में कंपैरिजन है कि कौन किसके लिए ट्रू है और किसके लिए फॉल्स है, तो देखते हैं।
It has all its side are equal length, सारी साइड इक्वल लेंथ की होती है, तो रेक्टेंगल में तो सारी साइड इक्वल नहीं होती है तो फॉल्स, स्क्वायर में होती है तो true. It has two pair of opposite side equal, opposite side का पेयर इक्वल होता है तो रेक्टेंगल में भी ट्रू है और स्क्वायर में भी ट्रू है, क्योंकि स्क्वायर में तो सारी साइड इक्वल है तो अपोजिट साइड तो इक्वल हो ही जाएगी ना। Its diagonal is bisect each other, rectangle में भी बाइसेक्ट करते हैं और स्क्वायर में भी करते हैं, दोनों पे टी टी आ जाएगा। Diagonal are perpendicular and bisect each other, तो डायगोनल परपेंडिकुलर नहीं होते, एक दूसरे को कट 90 पे रेक्टेंगल के अंदर नहीं करते हैं, लेकिन स्क्वायर के अंदर करते हैं, तो रेक्टेंगल में फॉल्स और स्क्वायर में true. Diagonals are equal and perpendicular to each, equal तो दोनों में होते हैं लेकिन परपेंडिकुलर रेक्टेंगल में नहीं होता है, तो ये दोनों प्रॉपर्टी के लिए होना चाहिए, तो ये जो स्क्वायर में होता है ट्रू और रेक्टेंगल में नहीं होती है इसलिए false. Diagonal are perpendicular to each other, perpendicular होते हैं तो ये स्क्वायर में होता है और परपेंडिकुलर नहीं होते हैं रेक्टेंगल में तो false. Diagonals are equal perpendicular and bisect each other, equal भी होते हैं परपेंडिकुलर भी होंगे, बाइसेक्ट भी करेंगे, तो ये इक्वल और बाइसेक्ट तो रेक्टेंगल में भी होता है, लेकिन परपेंडिकुलर जो है वो स्क्वायर में होता है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू है और रेक्टेंगल में false. All its angles are equal, सारे एंगल इक्वल होते हैं तो दोनों में 90 90 के एंगल होते हैं तो दोनों के लिए ट्रू है, दोनों के लिए T T. Diagonals are equal and bisect, तो इक्वल भी होते हैं बाइसेक्ट भी करते हैं, तो दोनों में ही ऐसा है कि इक्वल भी होते हैं बाइसेक्ट भी करते हैं, तो ये दोनों में ट्रू आएगा। लेकिन स्क्वायर में एक चीज़ ज़्यादा है कि बाइसेक्ट करते हैं लेकिन बीच में 90 का एंगल भी बनता है, तो ये परपेंडिकुलर हो गया। तो स्क्वायर में परपेंडिकुलर भी होता है, इक्वल भी होता है, बाइसेक्ट भी करते हैं, तो इसलिए स्क्वायर में तीन चीज़ें हो गई। लेकिन रेक्टेंगल में केवल दो चीज़ होती है, इक्वल होते हैं और बाइसेक्ट करते हैं, इसलिए ये चीज़ तो होती है स्क्वायर में, तो इसलिए दोनों में ट्रू आया। इट्स डायगोनल इक्वल, इक्वल तो दोनों में होते हैं स्क्वायर रेक्टेंगल, तो इसलिए दोनों में ट्रू आया। तो ये हमारा हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास है, इसमें भी ट्रू फॉल्स बताना है। तो ये सारे जो क्वेश्चन हमने किए वो प्रॉपर्टी के बेस पे। अब ये ट्रू फॉल्स किसके लिए बताना है? रोम्बस। रोम्बस की प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए। It has only two pair of equal side, दो पेयर ऑफ इक्वल साइड होता है तो केवल दो साइड ही इक्वल होती है, ऐसा फॉल्स है, है ना। It has two pair of parallel side, तो यहाँ पे अपोजिट साइड पैरेलल होती है, तो टू पेयर, पेयर मतलब दो साइड साथ में, तो ए बी और सी डी पैरेलल है और ए डी और बी सी पैरेलल है, तो ये ट्रू है, टू पेयर होते हैं, ठीक है। इसके बाद two of its angles are right angle, इसमें दो एंगल 90 के होते हैं तो ये फॉल्स है, रोम्बस के अंदर ऐसा नहीं होता। It has It has two pair of equal angle, तो इक्वल एंगल्स होते हैं, अपोजिट एंगल जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, तो इसलिए ट्रू है। इसका next, it its diagonal are equal and perpendicular to each other, तो ये बात इक्वल नहीं होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, ये बात सही है, लेकिन रोम्बस के अंदर डायगोनल इक्वल नहीं होते हैं। तो ये कह रहा है इक्वल होते हैं परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर तो सही है लेकिन इक्वल सही नहीं है, इसलिए false. It all has its size are equal length, सारी साइड इक्वल होती है तो रोम्बस में ये बात सही है, true. Diagonal bisect each other at right angle, तो ये बात भी सही है, बाइसेक्ट भी करते हैं, 90 पर करते हैं, इसलिए ये सही है, लेकिन इक्वल नहीं होते हैं बस। तो diagonal bisect each other at 90, तो ये बात सही है, तो ये हो गया। फिफ्थ हम नहीं करने वाले हैं, लास्ट क्वेश्चन करेंगे हम इस एक्सरसाइज का 6। उसके बाद 7 8 9 10 11 12 हम कोई भी क्वेश्चन नहीं करने वाले हैं बच्चों। तो ये चैप्टर का और हमारे टर्म 1 का ये लास्ट क्वेश्चन है, है ना, यहाँ तक हमारे टर्म 1 में आएगा। तो आपको सिलेबस लिखा दिया गया है। तो लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का देखते हैं, 6 वाला। In the adjoint figure A B C D is a rhombus, ये रोम्बस है। Find the measures of the following angle, हमें जो दिए हैं उनको एंगल फाइंड करना है। If angle A C B equal to 30, केवल एक एंगल दे रखा है A C B equal to 30, तो रिमेनिंग एंगल हमें निकालना है। तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। रोम्बस ए बी सी डी जो है ऑल साइड इक्वल होती है, पता है, और यहाँ पे डायगोनल जो होते हैं वो एक दूसरे को 90 पर बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हमने स्टार्टिंग की in rhombus A B C D angle हमें गिवन है A B A C B equal to 30, मतलब ये एंगल गिवन है 30 का। अब फर्स्ट निकालना है बी ओ सी, मतलब बी ओ सी मतलब ओ वाला एंगल निकालना कुल मिला के। तो ओ वाला एंगल कहाँ हो रहा है, डायगोनल के इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर, है ना। तो हम एक बार जानते हैं in rhombus diagonal are bisect each other at 90 degree, मतलब डायगोनल जो होते हैं एक दूसरे को 90 पर बाइसेक्ट करते हैं रोम्बस के अंदर, मतलब यहाँ पे ये डायगोनल और ये डायगोनल के बीच का एंगल क्या बनेगा, 90 डिग्री का बनेगा। तो हमारा जो ओ एंगल है वो अपने आप प्रॉपर्टी के आधार पे 90 हो चुका है। तो B O C equal to 90 degree, first वाला ख़त्म, आंसर आ चुका है। सेकंड वाला हमें निकालना है C B O, C B O कहाँ है, तो सी बी ओ मतलब ये एंगल, तो ये एंगल निकालना था हमें 30 पता है, 90 पता है, तो दो एंगल पता है, तो ये ट्रायंगल हो जाएगा बी ओ सी। तो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देंगे और ये एंगल हम निकाल लेंगे। तो हम यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी लगा रहे हैं, ठीक है। तो एंगल सम प्रॉपर्टी जब हम लगाएंगे तो Angle B plus angle O plus angle C equal to one eighty degree. तो एंगल बी हमें निकालना है, जिसका पूरा नाम हमारे पास सी बी ओ है, तो एंगल बी निकालना है। ट्राइंगल का शेप आपको पता चल जाएगा, उसमें देखोगे आप डायग्राम में, तो ओ नाइन्टी था, सी हमारा थर्टी है, तो वन ट्वेंटी हो गया, वन ट्वेंटी उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो एंगल बी सिक्सटी डिग्री। और एंगल बी को ट्राइंगल के आधार पे नाम देंगे हम एंगल सी बी ओ, तो सी बी ओ हमारा सिक्सटी डिग्री आ चुका है, ये हमारा सेकंड हो गया। थर्ड वाला O A D, O A D निकालना है, तो ओ ए डी कहाँ है, तो अगर आप देखोगे डायग्राम में तो ओ ए डी कहाँ है, तो ओ ए डी मतलब ये वाला एंगल है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि ये वाला एंगल थर्टी का है, तो ये वाला एंगल क्या होगा, थर्टी का होगा। क्यों? क्योंकि ये साइड और ये साइड क्या है, पैरेलल है। तो हम जानते हैं कि जब दो साइड पैरेलल होती है, कोई ट्रांसवर्सल होती है, तो ये दोनों एंगल क्या होते हैं, अल्टरनेट एंगल होते हैं, वो इक्वल होते हैं, है ना। ये पैरेलल लाइन वाले कॉन्सेप्ट में आपको पता होगा। तो रोम्बस में ऑल साइड पैरेलल मतलब अपोजिट साइड पैरेलल होती है, तो यहाँ का जो एंगल है थर्टी, वो उधर के एंगल से अल्टरनेट एंगल से इक्वल हो जाएगा। तो मतलब ये थर्टी है तो ये भी थर्टी है, मतलब कि कुल मिला के आपका जो आंसर है हमारा ए मतलब डी ए नहीं ओ ए डी वाला जो है, मतलब ये वाला जो एंगल है ना, इसका नाप ओ ए डी, ये कितने का हो जाएगा, थर्टी डिग्री का हो जाएगा। तो अब ऐसे लिखेंगे इसको कि angle B C O, B C O equal to O A D equal to thirty alternate interior angle, इस प्रॉपर्टी से इक्वल हो गए तो हमारा एंगल ओ ए डी हो गया है थर्टी डिग्री का, ठीक है बच्चों। तो ये अल्टरनेट एंगल से डायरेक्ट हो गया। अब लास्ट एंगल निकालना है हमें, angle A B O, A B O निकालना है। तो ए बी ओ एंगल कहाँ है, तो ए बी ओ एंगल जो हमारा है ए बी ओ, मतलब ये वाला एंगल है। तो हम एक बात जानते हैं कि रोम्बस के अंदर जो डायगोनल होता है वो एडजेसेंट साइड के साथ जो एंगल बनता है, मतलब जैसे बी सी और ए बी ये एडजेसेंट है, तो डायगोनल क्या करता है, इस वर्टेक्स पर इन एडजेसेंट एंगल, इस एडजेसेंट साइड के एंगल को बाइसेक्ट करता है। मतलब ये सिक्सटी का है तो ये भी कितने का होगा, सिक्सटी डिग्री का हो जाएगा, क्योंकि इस डायगोनल ने क्या किया, रोम्बस के अंदर ये प्रॉपर्टी लगती है कि जो डायगोनल होता है वो उसी वर्टेक्स के दोनों एंगल को बाइसेक्ट करता है। तो हम इसी प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे in rhombus diagonal bisect opposite angle of vertex, so opposite angle of vertex को बाइसेक्ट करता है तो डायगोनल के दोनों तरफ के एंगल की बात हो रही है, अपोजिट मतलब पास पास के जो एंगल है, तो ए बी ओ इक्वल हो जाएगा सी बी ओ के, तो दोनों कितने का होगा 60 डिग्री के, तो हमें क्या निकालना था angle A B O equal to 60। तो ये हमारा हो गया, प्रॉपर्टी के बेस पे होते हैं सवाल ये। तो बच्चों ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है, चैप्टर नंबर 7। अब हम नेक्स्ट वीडियो में टर्म 1 का रिवीजन करेंगे। Thank you very much.